आपके अवचीतन मन की सकती अध्या छो मानसी गुपचार की वेभारिक तक्निके जब कोई इंजिनियर पूली या अंत्रिक्ष्यान बनाता है तो वह किसी जानी पहचानी तक्निक की आजमाई हुई योगिता एवं तरीके से समस्या को हल करता है ये तक्निके योगिताएं और तरीके सिखने परते हैं इसी तरह आपके जिवन को नियंत्रित और निर्देशित करने के भी जानी पहचानी तक्निके योगिताएं और तरीके हैं ये तरीके और तक्निक मोलभूत हैं गोल्डेन गेट ब्रीज बनाने से पहले इंजिनियरों को गनित के सिधान दवाब और तनाब को समझना था, दूसरे उन्हें अपने मस्तिक सिखारी पर उत्क्रिष्ट फूल की मानसिक तस्वीर बनानी थी, तीसरा कदम उस तस्वीर को साकार करने के लिए अजमाय हुए और समय सिध तरीकों का इस्तमाल करना था, जब ये तीनों कदम फूरे हो गएं तो फूल बन गया और कार चलने वालों की कई पिडियां उससे पास जाने लगी, अगर आप चाहते हैं कि आपकी प्रात्नाओं का जवाब मिले, तो आपको सही तकनीक और विदियों की सुरुआत करनी होगे, प्रात्ना का जवाब वैज्यानिक तरीके से मिलता है, कुछ भी सन्योक्ष नहीं होता, या वेवस्ता और नियम फायदे की दुनिया है, इस अध्या में आप अपने अध्यात्मिक जीवन के प्रकटी करन और पोशन की वैभारिक तकनीक पाएंगे, आपकी प् उस्तक में धार्मिक पुजा पाठ के अपचारिक प्रतनाओं को सामिल नहीं करेंगे, समु अराधना का अपना महत्तु है, लेकिन यहां हम उन पर ध्यान केंद्रित नहीं करेंगे, हमारा मुल ध्यान तो उस व्यक्तिकत प्रतना की उपर पढभावी तरीके पर है, जो जिन्दगी में सामिल किया जा सके, ताकि आपको या दूसरों को मदद मिल सके, प्रतना किसी मनचाही चीद से जूरे विचार का सुत्री करन है, प्रतना आत्मा की सच्ची मनोकामना है, आपकी मनोकामना ही आपकी प्रतना है, यह आपकी सबसे गहरी जुरत से मिलती है, और स्वास्त, खुसी और जीवन की बांगी अन नियामतों को पाने की कारगर अभिवखती चेतन से अब चेतन तक विचार पहुचाने की तकनिक जैसा हम देख चुके हैं परभावी प्रातना का रहश अब चेतन मन को इच्छित परिनाम से सरोवार करता है ऐसा करने का एक बहुत आसान तरीका चेतन से अब चेतन मन तक विचार पहुचाने की तकनिक है इसमें मुलमुत अब चेतन मन को प्रेरित किया जाता है ताकि वो चेतन मन के आगरा को उसी रूप में गरहन को गरहन कर ले यह तकनिक सपने जैसे इस्तिती में सबसे अच्छी तरह काम करती है जान ले कि आपके इस ज्यादा गहरे अब जेतन मने में असमीत बुद्धी मता है और असीम सकती है बस सांती से अपनी मनों कामना के बारे में सोचे इसके साकार होने की तस्वीर इसी पल से देखना सुरू करते उस छोटी लड़की की तरव बने जिसे बहुत बरी खांसी थी और गला खराव था उसने दिड़ता से बार बार घोसना कि खांसी अब जा रही है अब यह जा रही है जमतकार यह हुआ कि खांसी एक घंटे में सचमुच गाइब हो गई इस तकनीक का इस्तमाल पूरी इमानदारी और सहजता से करे आपका अवचेतन आपके बुलू प्रिंट को स्विकार कर लेगा अगर आप अपने और अपने परिवार के लिए नया घर बनवा रहें तो आप उसके बुलू प्रिंट में गहरी डोची लेंगे आप ये सुनिचित करना चाहेंगे कि भवन निर्माता आपके बुलू प्रिंट का अक्षर अश्य पारन करें आप उसके द्वारा लगाये जाने वाले निर्मान समागडी पर भी ध्यान रखेंगे अगर जानते हैं कि आपकी भावी मकान का जीवन इस समागडी की गुनवत्ता पर निर्वर्ण करता है इसलिए आप सर्फस्ष्ट सिमेंट, बिजली के तार, छत की समागडी आदिच चुनेंगे क्या इसमें समस्दारी नहीं होगी, क्या आप इतना ही ध्यान आपके मस्थिक्स घर पर रखें क्या इसमें समस्दारी नहीं होगी, क्या आप इतने ही चिंता, खुशी और सम्विद्धिक के अपने मानसिक बुलूप्रिंट पर करें आपके सभी अनुभाव और जीवन के दाखिल होने वाले हर चीज़ उन मांसिक इंडों की प्रकिर्टी पर निर्वर करती है जिसका पड़ियोग आप अपने मांसिक घर को बनाने में करते हैं अगर आपका मांसिक ब्लूप्रिंट डर, चिंता, तनाव या कमी से बना हो बनाते हैं, आपके सब्द खामोस और अद्रिस लेकिन वास्तविक होते हैं आप हर समय अपना मांसिक घर बना रहे हैं और आपके विचार तथा मांसिक तस्वीर आपके ब्रूप्रिंट को दरसाता है हर घंटे, हर पल आप बेहतरिन सहत, सफलता और खुसी का निर्मान कर सकते हैं उन विचारों से जो आप सोचते हैं या रखते हैं उन विश्वासों से जिसे आप स्विकार करते हैं और उन द्रिश्चों से जिसकी आप अपने मस्तिक्स में छीपे हैं वे स्टूडियो में रिहलसर करते हैं जिस राजसी महल के निर्मान में आप लगातार जूटे रहते हैं वो आपका व्यक्तित्व है वो धर्ती पर आपकी पहचान है इस दुनिया में आपके जीवन की पूरी कहानी है एक नया बुलू प्रिंट बनाएं वर्तमान पल में सांती, खुशी और सदभावना के एसास द्वारा इसे खामुसी से बनाएं उन चीजों का दवाब करने पर आपका वचेतनमन आपके बुलू प्रिंट को स्विकार कर लेगा और इन चीजों का उत्पन कर देगा जिनके फलों से आप उन्हें पहचान जाएंगे सची प्रातना का विज्ञान और कला विज्ञान का अद्व सन्यूजित विवस्तित और करमबध ज्ञान है आई ये सची प्रातना के विज्ञान और कला के बारे में ज़्यादा गौर से सूचे यह ज्ञान जीवन के बुनियादी सिध्धानतों के बारे में है इसमें उन तकनिकों और प्रकिडियाओं का वर्नन है जो आपके या अन किसी व्यक्ति के जीमन में प्रदर्शित की जा सकती है जो पूरे विश्वास्च उन्हें लागू कर सकता है आपकी तकनिक या प्रकिडिया और इसके पीछे का विज्ञान आपके मांसिक तस्वीरिया विचार पर आपके रचनात्वक बन के निश्चित प्रकिडिया है मांगो और तुम्हें मिल जाएगा खोजो और तुम पालोगे खट खटाओ और तुम्हारे दर्वाजा खुल जाएगा यह बहतरी इन पंक्ति हमें बताती है आपका असपस्ट अर्थ है कि आप जो चीज मांगेंगे वो आपको मिल जाएगी जब आप खट खटाएगे तो आपके लिए दर्वाजा खुल जाएगा और जब आप इसे खोज रहे हैं उसे पालेंगे इस सबक में मांसिक और अध्यात्मिक नियमों के निश्चित्ता नहीं थै आपके चेतन पर आपके अपचेतन मन की असमित बुद्धी मता हमेशा सीध्या प्रकिडिया करती है अगर आप रोटी मांगेंगे तो आपको पत्थर नहीं मिलेगा आपको पुरे विश्वास से मांगना होगा तभी आपको मिलेगा आपका मन विचार से वस्तु की ओर चलता है जब तक मन में तस्वीर नहीं होती तब तक मन की चल नहीं सकता क्योंकि आगे बढ़ने के लिए कुछ नहीं होगा आपकी प्रातना जो आपका मांसिक कर्म है को पहले आपकी मांसिक तस्मीर को बनाना होगा तभी आपके अवचेतन की सकती इस पर काम कर सकती है और इसे साकार कर सकती है आपकी अपने मस्तिक में स्विकिर्थी के बिंदू पर पहुंचना होगा अविवादित और पुर्ण स्वकिर्ति इसके अलावा आपकी मनों कामना की पुर्ती से पहले देखने की खुशी तथा सुक की भावना होनी चाहिए सची प्रातना की कलो और विज्ञान का दमदार आधार आपका इस ज्ञान तथा पुर्ण विश्वास है आपकी चेतन मन की गतिविधी पर आपका चेतन मन निश्चित प्रकिडिया करेगा जिसमें असमित ग्यान और असमित सकती है इस तरीके से आपको अपने प्रातना का जवाब मिल जाएगा तस्वीर की तकनिक किसी विचार के सुत्री करन का सबसे सरल और अस्पस्ट तरीका है इसकी तस्वीर देखना आपके मन की आँखे इसे उतनी ही अस्पस्टता से देखना जिसे यसाकार हो आप आँखों से सिर्फ वही देख सकते हैं जो बाहरी जगत में पहले से मौझूद है इसी तरह आप मन में आँख से जो तस्वीर देखते हैं वह पहले ही आपके मन में अद्रिस छित्रों में मौझूद होती है जो भी तस्वीर आपके मन में है वह चाही गई अद्रिस चीजों का परणाम है आप अपनी कलपना में जो गड़ते हैं, वो आपके सरीड के किसी अंग जितना ही वास्तविक होता है, विचार वास्तविक होते हैं और वे एक दिन यथार्तवादी दुनिया में अवस्य परकट होंगे, सर्थ सिर्फ इतनी है कि आपको अपनी मांचिक तस्वीर के परती नि देखते हैं, जिस तरह से वे उसे पूरा देखना चाते हैं, उनकी कलपना और विचार प्रकिडिया का एक प्लास्टिक का साजा बन जाता है, जिसे इमारत उभडेगी, यह सुंदर या बचूरत हो सकती है, गगन चुम्बी एक मंजिला मकान हो सकती है, लेकिन यह सब तस् के मांसिक धाची के अनुभव होती है, मैं सुरताओं के सामने भासन देने से पहले हमेशा तस्वीर की तकनिक आजमाता हूँ, मैं अपने मस्तिक्स को सांध कर लेता हूँ, ताकि विचार की तस्वीर अब चेतर मन तक पहुंश सके, फिर मेरे पूरे समागिरी की तस्वीर देखता हूँ, इसकी कुरुस्या, पुरुसों और महलाओं से भरी है, वे अपने भीतर की अस्मीत उचार सक्ती के उच्साहित है, मैं उन्हें स्वस्त खुस और स्वतंतर देखता हूँ, अपनी कलपना में यह विचार लाने के बाद मैं इस मांसिक तस्वीर को बनाये जाता हूँ, कि हर व्यक्ति का मन और सरीर, प्रेम, पुर्मतिया, सुन्दर्ता से भरा है, मेरा ऐसास उस बिंदू पर पहुंच जाता है, जहां मैं मन में जनता की आवाज सुन जबता हूँ, जो उनकी सिहोत और खुसी की घोसना करते हैं, फिर मैं पूरी तस्वीर को जावत दावा करती है, एक तस्वीर हजार सब्दे को बराबर है, इस तत्र पर दूर जिया जाना चाहिए, कि अब चेतनमन किसी भी तस्वीर को साकार कर देगा, बसरते उसके पीछे आस्था हो, इस तरह काम करो, जैसा मैं हूँ, और सच मुझ मौझ मौझ रहूंगा, कु एक रात को इस पोकिन वासिंग्टन में मैं अपने होटल के कम्र में पलंग पर आडाम कर रहा था, मैंने अपने ध्यान को इस्थिर कर लिया, सांत और निसक्रिय तरीके से मैंने कलपना की, मैं बहुत बड़े जन समुदाई के सामने भासन दे रहा हूं, मैंने सुनने वाल मांसिक फिल्म का नाट्टि करन किया मैंने संतुष्ठी महसूस की यह तस्वीर मेरे अपचेतन मन तक पहुंच रही है जो अपने तरीके से वास्तिक बना रहा है अगली सुबह जागने पर मुझे काफी सांत्य और संतुष्ठी का अहसास हुआ कुछ दिन बाद मेरे पास मुझे अपना डिरेक्टर बनाना चाहते थे मैंने प्रस्ताब स्विकार कर लिया और कई साल तक वहां पर बहुत ही संतुष्ठी दाया काम करने का अनंद लिया जिस तरीके का वर्नन मैंने किया है उसे अकसर मांसिक फिल्म विधी कहा जाता है मुझे बहुत से लोगों को पत्र मिलते हैं जिन्होंने मेरे पुस्तक पढ़ी या मेरे भासन सुने वे मुझे 10 तकनिक से हासिल वे आस्टर जनक परिनाम के बारे में बताते हैं मांसिक फिल्म विधी एक छित्र में खास उपयोगी लगती है जैदात बेचना अगर आप कोई मकान या जैदात बेचना जाते हैं, तो मेरा सुझाब है, कि आप पहले से अपने मन में ये संतुष्ट कर ले, कि आपके द्वारा ताई कीमत सही है और आपके द्वारा खरीदार दोनों की हिसाब से नयापुर्ण है इसके बाद अपने मस्तिक्स को सांथ कर ले, इस्थिल्ड हो जायें, विश्राम करें और उनिंदी निश्क्रे अवस्था में चले जएं ताकि समस्थ मानसिक प्रग्यास नियून्तम हो जाएं अब अपने हाथों में चेक और तस्वीर देखें चेक पानी पर खुशी मनाएं चिक के लिए धन्यवाद दें और अपने मस्तिक्स में बनी पूरी मांसिक फिल्म की सहस्ता अनुभव करते हुए सो जाएं आपको इस तरह काम करना है जैसे यह सच हो चुका हो ऐसे करने से अब चेतनमन पर इसकी चाप बन जाएगी फिर असमित बुद्धी मता उस खरीदार को आपक्योर आकर्सित करेगी जो उस जायजात को सच्मुच चाहता है और इसे प्रेम करेगा तथा इसमें संब्रिद्ध होगा मस्तिक गहरे परभाब से खरीदने और बेचने वाले एक साथ आ कारण यह है कि अब चेतन सोने से ठीक पहले और जागने के ठीक वादी सबसे सकती साली हो जाता है इस अवस्ता में आपकी इच्छा को अब चेतनमन तक पहुचने से रोकने वाले नाकारात्मग विचार मौजूद नहीं होते हैं मान ले आप किसी विनासक आदत से छुटक शांती महिस्कर रहा हुं इन सब्दों को रात और सुबबंगा पांच मिनर दस मिनर तक धीरे सांती और प्रैम से दहुराएं बार बार दोहराने सब्दों का भावनात्मक मत बढ़ जाता है। जब नकारात्मक आदत जोर मारे तो इस फर्मुलों को दोहरा ले। इस तक्निक से आप अब चितन को विचार स्विकार करने के लिए प्रेडित करते हैं और उपचार हो जाता है। धन्यवाद तक्निक। बायवल में पॉल सुझाब देते हैं। हम अपने आग्रा के साथ प्रसंसा करें और धन्यवाद दे। प्रतना की असान तरीके असाधारन परिनाम मिलते हैं। तीन बच्चे थे जिनका मुझे पेट पालना था। मैं नहीं जानती थी कि मदद के लिए खिधर चाओं। फिर मैंने आपकी यह बात सुने कि हमारी प्रतना का जवाब मिलने से पहले ही हमें कृतग होकर धन्यवाद देना चाहिए। ऐसा लगा जैसा मेरे दिमाग की बत्ती जल गई हो मैं समझ गई कि मुझे इसे आजमाना ही होगा। और सुबत तीन हपते तक वह महला यह सब्द दोहराती रहे। परमपिता मेरे दौलत के लिए धन्यवाद उसने यह काम इस्थिल सांत अवस्ता में किया और तब तक करती रही। जब तक कि किर्टग्यता की भाबना उसके दिमाग पर हावी नहीं हो गई। उसने कलपना की कि वह अपने भीतर की असमित सकती और बुद्धिमता का आवान कर रही है। हालंकि जाहिर है वह रचनात्मक बुद्धिमता या असमित मस्टिक्ष को देख नहीं सकती थी। जब उसने मन में कमी गरीबी और रोक के विचार आते थे तो वह अवस्यक्ता अनुसार बार बार कहते धन्यवाद प्रम्पिता वह जानती थी कि अगर वह कितक नजरिया रखेगी तो उसका दिमाग दौलत की विचार को गरहन कर लेगा और यहीं हुआ उस महला की प्रतना का रोचक पईणाम मिला प्रतना सुरूख करने के कुस्तम्यबाद उसे रास्ते में एक पुर्व न्योकता मिला जिसे से वह पांस साल से मिली नहीं थे पुर्व नियोकता ने उसके सामने अच्छी तनखा वाली नोकरी देने का प्रस्ताव रखा उसने उसे कर्ज भी दिया ताकि वह पहली तनखा मिलने तक काम चला सके उस महला ने मुझसे कहा मैं धन्यबाद प्रमपिता के अभ्युक्त सक्ती की कभी नहीं भूल पाऊंगे इसने मेरे लिए चमतकार किया है साकारात्मा घोसना का तरीका साकारात्मा घोसना का प्रभाब काफी हद तक इसके सब्दों में नहित सत्त और अर्थ को आपकी समक्त सिताई करता है प्रात्ना में निर्थक दोहराव न करे साकारात्मा घोसना की सकते निश्चित और अस्पत साकारात्मा बातों के बुद्धी मता पुर्ण अमल में है मान ले इसकूल का कोई बच्चा तीन और तीन को जोरकर बलैक बोड़ पर साथ लिख देता है टीचर गनेत के निश्चितता से घोसना करता है कि तीन और तीन चाह होते हैं इसके बाद बच्चा अंगों को बदल लेता है टीचर की घोसना से तीन और तीन चाह नहीं हुए यह तो पहले सही गनेत की सच्चाई थी इसी सच्चाई की कारण बच्चों ने बलेक बोड के अंक बदल लिये बिमार होना शमान्य है, स्वास्थ होना समान्य है स्वस्थ आपके अस्थित्व की सच्चाई है जब आप स्वस्थ समंचस और खुद के लिए या किसी दूसरे के लिए सांति की सकारात्मा घोसना करते हैं तथा जब आपको यह एहसास होता है कि आपके अस्तित्म के सास्वत सिधान्त है तो आप अब चेतन मन के नाकारात्म अकुनाचे को अपने आस्था और घोसना के अनुरूप दोवारा विवस्थित कर लेते हैं प्रात्ना की सकरात्मा घोसना का परिणाम जीवन के सिधान्त पर बल देने पर निर्भाट करता है चाहे इस्तिति कैसी भी दिखे एक पल के लिए विचार करे गणित का एक सिधान्त होता है लेकिन गल्टी का कोई सिधान्त नहीं होता सच्चाई का एक सिधान्त होता है लेकिन बाईमानी का कोई सिधान्त नहीं होता बुद्धी का एक सिधान्त होता है लेकिन अग्यान का कोई सिधान्त नहीं होता सदभाव का एक सिधान्त होता है लेकिन मुनवटाब का कोई सिधान्त नहीं होता स्वस्त का एक सिध्धान्थ होता है लेकिन बिमारी का कोई सिध्धान्थ नहीं होता और सम्रिद्धी का एक सिध्धान्थ होता है लेकिन गडीबी का कोई सिध्धान्थ नहीं होता जब इंग्लेंड के एक अस्पताल में गॉल स्टोन्स हटाने पर मेरी बहन का उप्रेशन होने वाला था तो मैंने सकारात्मा घोसना के तरीके का पड़ियोग किया अस्पताल की जांचे और एक्सरेम उसके रोख की प्रुष्टी हो चुकी थी उसने मुझे अपने सेहत के लिए प्रात्ना करने को कहा मैं च्छा हजार मिल से ज़्यादा दूर था लेकिन इससे मैं विच्रित नहीं हुआ मस्तिक सिधात में समय और दूरी का कोई मतु नहीं होता असमित, मनिया, बुद्धी मता एक ही समय में हर विंदू पर पूरी तरह मौजूद रहती है दिन में कई बार मैंने अपने बहन के रोख और लक्षनों और उसके सारे के व्यक्तितु के विचार को दूर किया सांती और विश्वास से मैंने इस बात की सकरात्म घोसना की यह प्रातना मैं अपनी बहन कैथरीन के लिए कर रहा हूँ वह आराम और चैन से हैं, संतुलित और पूरी तरह सांत है अब चेतर मन के जिस उपचारक बुद्धी ने उसके सरीर को बनाया है वह अब उसके अस्तित के हर कोशिका, शनायो, उत्तक, मानस्पेशी और अस्ति को बदल रहा है वह अब बदलाब उसके अब चेतर मने में शामाहित सभी अंगों के आदर्स बुलूपरीन के अनुरूप हो रहा है सान्ति और खामोसिस उसके अब चेतर मन के सभी विग्रित विचार तंत्र हट रहे हैं और घुल रहे हैं इसके अस्तित के हर अनुमें जीवन सिधान की जीवन तता, पुन्ते और सुन्दर्ता परकट हो रही है अब उन उपचारक तरंकों को गहन कर रहे है जो उसमें नींद् की तरह परवाहित हो रही है तथा उसमे पुर्ण स्वत्ष समंझस और सांति दे रही है सारी विडिकृतियां और कुडूप छबियां अब उसमें परवाहित हो रहे प्रेम तथा सांती का समित समुद्र में गुल रही है यही हो रहा है दो सब्दावाद मेरी बहन की एक बार फिर जांच वे आश्यर जनक बात यह थी कि इस बार उसके एक्सरे में कोई गरवर नहीं निकले इसके डॉक्टर ने कहा उसके हालन में उलेखनिय सुल्धार हुआ है और अब ऑपरेशन करने की जरुत भी नहीं थी साकारात्म गोसना का मतलब यह कहना है कि ऐसा ही है जब आप सारे विपरित प्रानामों की बाबजूत इस मांसिक नजरिये को सच मानते हैं तो आपको अपनी प्रात्ता का जवाब जरूर मिलेगा ध्यान दे आपका विचार राकारात्मक नहीं है सिर्फ साकारात्मक गोसना करता है क्योंकि अगर आप किसी चीज से इनकार करते हैं तब भी आप दरसल उस चीज को उपस्तिती को स्विकार कर रहे होते हैं साकारात्मक गोसना को दोहराना या जानना कि आप क्या कर रहे हैं और क्यों कर रहे हैं मस्टिक्स की चेतना इस अवस्था की ओर ले जाता है, जहां यह आपकी कही बात को सच मान लेती है, जीवन की सच्चाई की तब तक सागाराद्म गोशना करते रहें, जब तक कि आपको संतुष्टी दायक, अब चेतन प्रकिडिया न मिल जाए। परम विधी आधुनिक अल्टरासंड उपचार की तरह है, दुनिया भर में कई लोग इस विधी से प्रातना उपचार करते हैं और इसे अदभुत परिणाम मिलते हैं, परम विधी का पड़ियो करने वाले रोगी का नाम लेता है, फिर वो इस्वर उसकी गुन के बारे में ख इतना उपर उठकर एक नई अध्यात्मिक ध्रापतल पर पहुंच जाती है, वा महसूस करता है कि इस्वर ये प्रेम का महासागर, रोगी के मन और सरीर में मौझूद गरबर चीज को डुवा रहा है, जिसे दूर करने के लिए वा प्रातना कर रहा है, वा महसूस करता है कि इस्वर की सारी सक्ति और प्रेम और रोगी पर कैंद्रित हो रहा है, जो भी कष्टकारी या प्रेशानी भरा है, वा जीवन और प्रेम के असी महासागर की मौझुदगी में अब पूरी तरह गायव हो चुका है, प्रतना की प्रम विधी की तुलना, अल्ट्रासॉन चिकि जा सकता है, लोस एंजलिस की एक विख्या डॉक्टर ने मुझे हाली में उसके बारे में बताया, यह महला डॉक्टर अपने काम में जिस विधी का पड़ियोग करती है, वो हाई फ्रिक्वेंसी की सस्वत स्वर लहरे उत्पन करती है, जब इनके सरीर में आस्तमानी उत्तक लहरे उत्पन करती है, जिन पर यह लहरे केंद्रित हैं, वे उन पर गुंज के रूप में प्रतिकिडिया करती है, प्रातना के इस तक्निक से कई उल्लेखने उप्चार हुए हैं, आदेश विधी, हमारे सब्दों में सक्ति उसके पीछे की भावना और विश्वास के बल पढ़ियोग या मांचिक उस्ती नहीं होनी चाहिए, एक यूपती ने आदेश अबधी का इस्तमाल एक यूबक पर किया, जो लगातार उसे फोन करकर तंग कर रही थी, और डेटिंग पर चलने के लिए दबाब डाल रहा था, उससे छुटकारा पना यूपती को बहु मैं स्वतन्त हूं और वह स्वतन्त है, मैं आदेश देती हूं कि मेरे सब्ध अस्मित मांसिक में पहुँचे, इसे वास्तमिक बना दे, ऐसा ही हो, उसने बताए कि यूबक उसकी जिन्गिश तत्काल गायब हो गया, वह उस यूपती को दोबारा नहीं दिखा, वह कहती है, ऐसा लगा जैसे उसे जमीन निगल गई हो, तुम किसी चीज का आदेश दोगे, तो यह तुम्हारे सामने रख दी जाएगी, और तुम्हारे रास्ते पर रौसनी जल जाएगी, विज्ञानी सच्चाई से लाव ले, पहला मांसिक इंजिनियर बने, और अधिक व्यापक त चीजों को आसान तरीके हासिल करने की इच्चा करे, मांसिक विज्ञान की अच्चूक मदद ले, चौथा, आप अपने मन के स्टूडियो में शोचे गए विचार से अधिक सेहत, सफलता और खुसी की तस्वीर बना सकते हैं, पांचमा, विज्ञानिक रूप से पड़ियो करते रहे, जब तक कि आप खुद के सामने या साबित न करते, कि आपकी चेतन सुच पर आपके अब चेतन मन के असमीत बुद्धि मता की हमेशा सिधी प्रतिकिडिया होती है, चट्था, अपनी मनों कामना के निश्चित अपलवदि के पुरुवा नुमान में खुसी और आराम अनुहब करें, आप अपने मस्तिक्स में जो तस्वीर रखें, वो उन चीजों में होनी चाहिए, जिनके उमीद तो हो, लेकिन प्रमान नहो, सात्मा, एक मानसिक तस्वीर हजार सब्दों के बराबर है, या आस्ता से आपके मन में जिस तस्वीर को रखेंगे, आपक की प्रातना का जवाब मिल रहा है, याद रखे, कि तक ये हिर्दा हमेशा ब्रह्मान की स्रिम्रिद्धिक के करीब होता है, नौवा, सकरात्मा घोषना करने का महत्वियाह कहता है, कि ऐसा ही है, और विप्रित परिनाम के बाबजूत, जब इस मयंसिक नजरिये को सच मानते हैं, तो आपके प्रातना का जवाब मिलेगा, दश्मा, इस्वर के प्रेम और महिमा के बारे में सोचकर, सदभाव, सेहत, और सांती की लहरे उत्पन करें, एक्ज्यारमा, आप जो आदेश देते हैं, और जिसे सच महसूस करते हैं, वह सच हो जाएगा, सदभाव, शेहत, स सांती और सम्रिद्धी के आदेश दे, इस पुस्तक के पिछले अध्यायों की लिंक, रेस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया गया है, वहां से जाकर आप इसके पिछले अध्यायों को भी सुन सकते हैं, आपने इस वीडियो से क्या सिखा, आपनी केमती समय निकाल कर हमें अव